सो गाइस बोट ने अभी हाल फिलहाल में बोट के Airdpoes 300 को लॉन्च किया और यहाँ से गायब है एक्चुअली है कोई बात नहीं, यहाँ पे Airdpoes 300 को लॉन्च किया। इसमें स्पेशल ऑडियो एक्सपीरियंस आपको सुनने को मिलता था और सिनेमैटिक साउंड था साथ में। उसी के साथ साथ ड्यूल पेयरिंग का ऑप्शन, साथ में यहाँ पे इन ईयर डिटेक्शन का ऑप्शन, बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे बोट ने इंट्रोड्यूस किए। बट बोट यहाँ पे भी नहीं रुक रहा है, यहाँ पे और ज़्यादा बर्ड्स को लेके आने की कोशिश कर रहा है। बोट के Airdpoes 181 pro आने वाले हैं और फ्लिपकार्ट पे आने वाले हैं बहुत ही जल्दी। चलिए बात करते हैं बोट के Airdpoes 181 के बारे में। मैं कोशिश करूंगा रिव्यू अनबॉक्सिंग लेके आऊँ आप सभी के सामने बोट के Airdpoes 181 के लिए भी। बट uh, फिलहाल बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे हैं क्या ये वाले वर्थ हैं क्या जो बोट के Airdpoes 300 है। बहुत अच्छी साउंड क्वालिटी मिलती है फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे लुक और फील भी अच्छा है, मतलब प्रीमियम फील दे रहे हैं आपके हाथों पे। और ड्यूल पेयरिंग का ऑप्शन है, ब्लूटूथ 5.3 मिल जाता है इसमें देखने के लिए। और उसी के साथ साथ स्पेशल ऑडियो एक चेरी ऑन केक बन जाता है। तो ओवरऑल गाइज मतलब अगर आप म्यूजिक लिसनिंग के लिए लेना चाहते हो और लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हो, ओवरऑल ऑडियो एक्सपीरियंस आपको बेटर चाहिए, तो यहाँ पे बोट के Airdpoes 300 काफ़ी बेटर है। बट बोट के Airdpoes 181 pro में क्या चीज़ें बेटर हैं इससे वो भी हम बात करेंगे। तो गाइस स्टार्ट करते हैं इस अमेजिंग वीडियो को। वैसे आप चैनल पे आके चैनल को Subscribe कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो, साथ में आप हमारे Techpoke चैनल को भी टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम कमाल की डील लाते रहते हैं। लो प्राइस लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट पे मिलती रहती है। बोट के Airdpoes 181 pro uninterrupted sound unmatched experience, ये लॉन्च हो रहे हैं आठ तारीख को बारह बजे, तेरह सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में। अब तेरह सौ रुपये में ही आपके वो भी अवेलेबल हैं बोट के Airdpoes 300। तो 300 और इसमें क्या डिफरेंस है, क्या हमको ये वाले लेने चाहिए या 300 बेटर है इससे? तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल एक यूनिक चीज़ जो 300 में नहीं मिलती वो है यहाँ पे डिजिटल डिस्प्ले। यस, 300 में कोई भी डिजिटल डिस्प्ले नहीं है, आप ये नहीं पता लगा सकते केस, केस में कितनी बैटरी बची हुई है, बर्ड्स में कितनी बैटरी बची है। तो यहाँ पे ये सॉल्यूशन तो आपको मिल जाता है इन बर्ड से, इस वाले से 181 pro से। उसी के साथ साथ superior sound meets passive play time, सौ घंटे का प्ले टाइम है गाइस, ये भी काफ़ी ज़्यादा मैसिव है। अगर मैं डायरेक्टली कंपेयर करूँ बोट के Airdpoes 300 से तो डेफिनेटली काफ़ी सब पार है उससे तो कहीं ना कहीं। उसी के साथ साथ super charge of extended playback, A S A P charge, as soon as possible charge का ऑप्शन देखने को मिलता है। और पाँच मिनट का चार्ज दो सौ मिनट का प्ले टाइम दे सकता है, उसमें दस मिनट का चार्ज डेढ़ सौ मिनट का प्ले टाइम देता था, और यहाँ पे आपको पाँच मिनट का चार्ज दो सौ मिनट का प्ले टाइम देता है। तो फास्ट चार्जिंग सपोर्ट इसमें देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ say good bye to drop calls, चार इंटू माइक मिलते हैं, सेम आपको Airdpoes 300 की तरह, इसमें भी आपको चार माइक मिलते हैं, उसमें भी चार माइक मिलते थे। और ई एन सी का ऑप्शन मिल जाता है, ए एन सी का सपोर्ट नहीं है वैसे, बट ठीक है, यहाँ पे इस प्राइस ब्रैकेट में आपको नहीं मिल सकता। बट अगेन गाइज यहाँ पे ओवरऑल और फीचर्स में काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। Fine tune sound experience, boAt signature sound मिल जाती है, दस एम एम के ड्राइवर्स मिल जाते हैं, elite sound, deep bass and mighty impact. अब गाइस इसमें स्पेशल सिनेमैटिक साउंड एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा जो आपको बोट 300 में देखने को मिलता है। कुछ तो डिफरेंस करना पड़ेगा ना, क्योंकि फिर बोट के 300 कोई काम के नहीं रहेंगे। तो अगेन गाइस यहाँ पे स्पेशल ऑडियो एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा जो आपको बोट के 300 में मिलता है। तो गाइस वो अलग ही मतलब कह सकते हो कैटेगरी में फॉल कर जाते हैं। Beast mode with fifty millisecond of low latency. तो गाइस देखो boat Airdpoes 300 में आपको लो लेटेंसी मिलती नहीं है, बट यहाँ पे आपको लो लेटेंसी मिल जाती है। तो ओवरऑल गाइस ये थोड़े से गेमर्स के लिए बेटर है, ऑडियो फाइल्स जो है बेसिकली पर्सन उनके लिए बेटर है। और कह सकते हो एस्थेटिक लुक इनका ज़्यादा मेरे को बेटर लगा एयरडोप्स 300 से कहीं ना कहीं। एर्गोनॉमिक डिज़ाइन डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, देख सकते हो यहाँ पे। Solid build and distinctive dual tone metallic colour तो यहाँ पे बोट ये काफ़ी अच्छा कर रहा है ड्यूअल टोन फिनिशिंग दे रहा है मैक्सिमम बर्ड्स में, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। और कहीं ना कहीं सिंगल टोन से बेटर है कहीं ना कहीं। फोर इंटू कलर शेड मिल जाता है ब्लू वाला तो मतलब कमाल का लग रहा है। ग्रीन वाला है या ब्लू वाला है लाइट ग्रीन टाइप का लग रहा है। और पर्पल वाला भी काफ़ी कमाल का लग रहा है। ये दोनों तो नॉर्मल है बट ये दोनों काफ़ी कमाल के लग रहे हैं। तो गाइज़ तेरह सौ रुपये के प्राइस पैकेट में डील अच्छी है बट बहुत सारे फीचर मिसिंग है जो एड ऑफ़ थ्री हंड्रेड में आपको देखने मिलता है। पहला स्पेशल साउंड इसमें एक्सपीरियंस नहीं मिलता है आपको, दूसरा ड्यूल पेयरिंग का ऑप्शन नहीं मिलता इसमें आपको, तीसरा इसमें इन ईयर डिटेक्शन का ऑप्शन नहीं मिलता, चौथा इसमें गूगल फास्ट पेयर नहीं है जो आपको एडोप्स थ्री हंड्रेड में देखने को मिल जाता है। तो गाइज़ बहुत सारे फीचर मिसिंग है इसके अंदर। अगर मैं स्ट्रेट अवे विनर की बात करूँ तो Airdopes three hundred straight away winner है इनसे डेफिनेटली। जिसने भी एडोप्स थ्री हंड्रेड ले ली तो वो कहीं ना कहीं रिग्रेट मत फील करेगा, ये काफ़ी अच्छे हैं उनसे, मतलब वो काफ़ी अच्छे हैं इनसे। बट एक चीज़ कहना चाहता हूँ आप सभी से, थोड़ा सा अगर आपको डिजिटल डिस्प्ले चाहिए, लुक और फी, लुक और फील थोड़ा सा उससे बेटर चाहिए तो आप इसके लिए जा सकते हैं, बट फीचर वाइज ज़्यादा बेटर मेरे ख्याल से boat Airdopes 300 ही देखने को मिलेंगे आपको। तो गाइस सिंपल सा प्रीव्यू था, इसका रिव्यू अनबॉक्सिंग मैं कोशिश करूंगा, 90% कोशिश करूंगा आप सभी के लिए लेके आऊँ, बट टेन परसेंट कुछ कह नहीं सकते आएगा कि नहीं आएगा। मैं ब्रांड से बात करूंगा, अगर मिल जाते तो काफ़ी अच्छी बात है। तो गाइस चैनल को Subscribe कर लेना, straight away bell icon call कर देना, और कोई क्वेरी इस बर्ड से रिलेटेड आपके रहते तो आप मेरे से पूछ सकते हो comments section में। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.